So hello my dear friends, my dear students, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। चैप्टर्स के बारे में हम लोगों ने देखा कि हमारी दो बुक्स हैं ट्वेल्थ क्लास के अंदर, उन दोनों के 50% चैप्टर्स हम लोग कर चुके हैं, दोनों के फोर फोर चैप्टर्स हो चुके हैं। अब आज जो मैं आपके लिए नया टॉपिक लेकर के आया हूँ वो लेकर के आया हूँ पोइट्री। ठीक है गाइस, तो आज से हमारी पोइट्री की क्लासेस शुरू होने वाली है और पोइट्री के अंदर मैं आप लोगों के लिए कुछ सरप्राइज एलिमेंट्स लेकर के आया हूँ। सरप्राइज एलिमेंट्स का मतलब ये है कि बेसिक तरीके से जिस तरीके से हमने चैप्टर्स पढ़े हैं उसके अलावा हम पोइट्री को कैसे स्पेशल तरीके से पढ़ सकते हैं, कैसे उसे स्मार्टली उससे आने वाले क्वेश्चंस को हम लोग अटेंड कर सकते हैं और कैसे मैक्सिमम टू मैक्सिमम मार्क्स जो हैं वो गेन कर सकते हैं, उसके लिए कुछ छुपी हुई चीज़ें मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं और इस चैप्टर में भी आपको वो चीज़ें देखने को मिलेंगी। I mean इस पोइट्री में भी आपको वो सारी चीज़ें देखने को मिलने वाली है। तो I hope आप सभी लोग बहुत एक्साइटेड होंगे कि क्या ऐसी चीज़ें हैं जिससे हमें और अच्छी हेल्प मिल पाएगी इंग्लिश के अंदर, खास करके हमारे पोइट्री सेक्शन के अंदर। तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो हमारी फर्स्ट पोइट्री जो है उसका नाम है My Mother At Sixty Six. My Mother At Sixty Six का मतलब क्या है कि मेरी माँ 66 ईयर की एज में या छियासठ साल की उम्र में। अब इतना सा बोल करके उन्होंने छोड़ दिया। अब 66 की एज में क्या? तो ये जो फर्स्ट एलिमेंट हमें देखने को मिलता है कि टाइटल जो है पोइट्री का आई कैचिंग है और कहीं ना कहीं हमें खुद से क्वेश्चन पूछने के लिए मजबूर करता है, विवश करता है कि हाँ भाई ठीक है आपकी मॉम है, 66 ईयर की है तो क्या। अब तो क्या का आंसर जानने के लिए हम लोग पोइट्री स्टार्ट करते हैं। उससे पहले हम लोग एक बार पोइट के बारे में जान लेते हैं। पोइट का नाम है कमला दास, जो कि इंडिया की एक वेल नोन पोइट है। बिफोर you read, इससे पहले कि आप पढ़ना शुरू करें, ageing is a natural process, यानी कि किसी भी व्यक्ति की समय के साथ उम्र बढ़ना ये एक स्वाभाविक प्रक्रिया है। इसमें मुझे या आपको ऐसा कुछ स्पेशल नहीं लगता होगा कि भाई ठीक है एजिंग, अब जैसे मैं अभी जितने साल का हूँ, पाँच साल बाद पाँच साल बढ़ के होऊंगा, तो एज तो धीरे धीरे समय के साथ क्या होगी, बढ़ती चली जाएगी। तो एजिंग जो है एक बहुत ही स्वाभाविक प्रक्रिया है। Have you ever thought what are elderly parents expect from us? क्या आप, आप क्या समझते हैं या आपको क्या लगता है कि हमारे एल्डरली, एल्डरली पेरेंट्स का मतलब होता है एक उम्र के बाद जब वो बुजुर्ग हो जाते हैं, जब वो बूढ़े हो जाते हैं, तब हमारे माता-पिता हमसे क्या एक्सपेक्ट करते हैं या वो हमसे क्या चाहते हैं। तो इस सवाल का जवाब ढूंढने के लिए हम लोग, आप लोगों को मैं फ्री छोड़ता हूं पहले तो कि भाई आप लोग बताइए कि आपके हिसाब से इस उम्र में पहुंचने के बाद जब आपके माता पिता जब वृद्ध हो जाएँगे तो उनकी आपसे क्या अपेक्षा रहेंगी, ठीक है? आप इसका जवाब देना, बाकी फिर एक समय आने पर मैं भी इसका आंसर जो है वो आपको दूँगा, ठीक है गाइस? तो लेट्स स्टार्ट, आगे अपनी पोइट्री को स्टार्ट करते हैं। तो पोइट्री को स्टार्ट करने से पहले मैं थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड बता देता हूँ। तो लास्ट फ्राइडे को जो है कमला दास जो है अपनी मॉम के साथ एक टैक्सी के अंदर जा रही है, एक कार के अंदर जा रही हैं, जहाँ पर वो एयरपोर्ट जा रही हैं। और एयरपोर्ट जाते समय जब वो अपनी मॉम की तरफ देखती हैं जो उनके पास बैठती है, तो उसके मन में किस प्रकार के विचार आते हैं, किस प्रकार के भाव आते हैं, अच्छे भाव आते हैं, बुरे भाव आते हैं, या उनके साथ उन विचारों या भावों के साथ वो किस तरीके से डील करती है, इसी बारे में ये हमारी पोइट्री है। Let's start it. Driving from my parents home to Kochi last Friday morning, जब मैं ड्राइव करते हुए, कार चलाते हुए अपने माता पिता के घर से कोची की तरफ जा रही थी लास्ट फ्राइडे, पिछले फ्राइडे यानी पिछले शुक्रवार की सुबह, I saw My Mother, मैंने अपनी माँ को मेरे पास बैठे हुए देखा, बिसाइड मी, मेरे बिल्कुल बाजू वाली सीट पर। डोज, डोज का मतलब होता है ऊँगना, ऊँगने का मतलब होता है आधी नींदों में और आधी जगी हुई। उनको देख करके ये जज कर पाना मुश्किल है कि वो सो रही हैं कि जग रही हैं, ठीक है। अगर कोई सो रहा है तो अपन क्लियरली कह सकते हैं कि she was sleeping beside me, लेकिन वो बस आधी नींदों में हुई हुई हैं, तो उसको हम क्या कह देते हैं, ऊँगना। ओपन माउथेड, उनका मुँह खुला हुआ है। हर फेस एशन, उनका चेहरा जो है वो पीला हो गया है, निस्तेज हो गया है। यूथ में, जवान लोगों में जिस तरह की ऊर्जा या एनर्जी उनके फेस पे दिखाई देती है, वृद्ध लोगों के चेहरे पर उस तरह की ऊर्जा या उस तरह की एनर्जी या उस तरह का आप कह सकते हैं चार्म जो है वो दिखाई नहीं देता। उनके चेहरे थोड़े फीके पड़ जाते हैं और निस्तेज हो जाते हैं, यानी कि उनके चेहरे, चेहरे पर कोई भी एक लाइटनिंग दिखाई नहीं देती। Like that of a corpse, जैसे कि बिल्कुल कोई निर्जीव शरीर हो या जैसे कोई लाश हो। अब देखो यहाँ पर अगर आप लोग इस चीज़ को समझना चाहते हो ना, तो क्योंकि आप लोग ट्वेल्थ में हो सभी लोग, तो आ, आप अपनी मॉम के बारे में मत सोचिए, आप सोचिए अपनी दादी के बारे में, अपनी नानी के बारे में, या ऐसा कोई व्यक्ति जो उस एज ग्रुप का हो, ठीक है, जो उस एज ग्रुप का आपके परिवार का ऐसा कोई सदस्य हो, व्यक्ति हो, उसके बारे में अगर आप सोचते हुए अगर थोड़ा सा उसे कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे तो पोइट्री से बहुत अच्छे से कनेक्ट हो पाएँगे। ये जो लास्ट वाला वर्ड है ना, like a that of a corpse, जैसे कि किसी लाश को मैं देख रही हूँ, ये यहाँ पर कहीं ना कहीं हमें ये बताता है कि पोएटिस जो है वो जो भी सोचने वाली है इस पोइट्री में, वो सारा का सारा नेगेटिव डेथ टाइप का होने वाला है, ठीक है। यानी कि अपनी मॉम को देख करके उसे ये लग रहा है कि यार देखो इनका चेहरा कितना फीका पड़ गया है, उम्र का इनके ऊपर कितना प्रभाव है, देखो कैसे मुंह खोल के आधी सोई आधी जगी है, जैसे कोई लाश पड़ी हो। जब भी हम अपने किसी प्रिय के विषय में कहते हैं जैसे कोई लाश पड़ी हो, तो वो एक अलग इंपैक्ट डालता है। किसी अजनबी इंसान को जिसको हम जानते भी नहीं है, अगर उसको कहें उसकी लाश पड़ी है तो बोला हाँ ठीक है पड़ी होगी, मुझे क्या है। लेकिन ऐसे लोग जिनके साथ हमने समय बिताया, और खास करके हमारे पेरेंट्स, पैदा होने से लेकर के और काफ़ी आयु तक हम अपने माता-पिता के साथ ही रहते हैं, क्योंकि हम लोग देखो यूएस और यूके में तो रहते नहीं है भाई, हैं, लंदन अमेरिका में तो रहने वाले अपन है नहीं कि 18 साल के हुए okay dad okay mom bye bye, मैं अपनी लाइफ खुद देख लूँगा अपने हिसाब से। इंडिया के अंदर वैसा कल्चर नहीं है। इंडियन कल्चर किस तरीके का है कि हम जब तक हमारे माता-पिता हैं तब तक हम उनके साथ ही रहते हैं यथासंभव, जितना हो सकता है हमारी कोशिश यही रहती है कि हम उनके साथ रहें। तो यहाँ पर वो उनके चेहरे को देख करके इमेजिन कर रही है कि देखो मेरी मॉम का चेहरा कैसे दिखाई दे रहा है, जैसे कि कोई लाश पड़ी हो। तो ये एक बहुत ही कहते हैं ना पीड़ा देने वाला विचार है, ये खुशी देने वाला कोई विचार नहीं है। एंड रियलाइज्ड, और मैंने महसूस किया विथ पेन, दर्द के साथ, that she was as old as she look, कि ये इतनी ही वृद्ध है जितनी कि ये दिखाई दे रही हैं। यानी कि ऐसा नहीं है कि समय के साथ उनके ऊपर, अ, समय का कुछ ज़्यादा प्रभाव पड़ा हो कि नहीं नहीं है तो 60 साल की, लेकिन दिखाई 80 साल की दे रही है, ऐसा लग रहा है जैसे 80 साल की हो गई। नहीं, 66 की एज में वो वैसी ही दिखाई दे रही हैं जैसे 66 की एक मॉम को, जर्नल मॉम जो उन्होंने देखी है, उन्हें दिखाई देना चाहिए। तो बिल्कुल उतनी ही बूढ़ी दिखाई दे रही है जितनी कि वो वास्तविकता में है। यानी कि यहाँ पर एक जो पोइटस है वो ये बताना चाह रही है कि मैं बड़ा चढ़ा कर नहीं बता रही हूँ, क्योंकि लास्ट, लास्ट में उसने क्या बोला, डोज बोल दिया ठीक है, आ, बराबर में बैठी थी, ऐशन बिल्कुल फीका सा चेहरा है, कॉर्प्स बिल्कुल निर्जीव शरीर के जैसा, जैसे कि कोई लाश पड़ी हो। तो यहाँ पर अब अगले सेंटेंस में क्या कह रही है कि भाई देखो मैं कोई बड़ा चढ़ा के नहीं बता रही कि भाई मैं कुछ उसको बड़ा चढ़ा के बता रही हूँ कि नहीं नहीं है तो कम उम्र की लेकिन दिख ज्यादा रही है, ऐसा नहीं है, वो उतनी ही वृद्ध दिख रही है जितनी कि वो वास्तविकता में है। But soon put that thought away, लेकिन जल्द ही उसने अपने उस विचार को, यानी कि पोएटेस जो है हमारी कमला दास, उस विचार को उसने अपने दिमाग से निकाल दिया, अपने विचारों से उन बातों को निकाल दिया कि भाई ये लाश की जैसी दिख रही है। कई बार टीनेजर्स जो है वो कई चीज़ों की कल्पना करते हैं, उनका कल्पना का संसार जितना सुंदर होता है कई बार उतना ही बदसूरत भी होता है। आप लोगों ने महसूस किया होगा, मैं शायद केवल कह पाऊंगा लेकिन आप लोग शायद रिलेट कर पाओगे। तो खूबसूरती में हम बहुत सारी चीज़ें महसूस कर लेते हैं, समुद्र की यात्रा करने जा रहे हैं, या फिर किसी बीच पर टहल रहे हैं, या किसी गार्डन में घूम रहे हैं, या पहाड़ पर घूमने चले गए, हिमालय घूम करके आ गए, दोस्तों के साथ पिकनिक में चले गए, वाटर पार्क में चले गए। तो ये सारी की सारी सुखद विचार हैं जो एक विचार, जो एक विद्यार्थी या एक टीनेजर सामान्यतः कभी भी इस तरह के विचारों में खो जाता है या सोचने लगता है।
कभी आपके घर के आसपास किसी अड़ोस पड़ोस में, समाज परिवार में अगर किसी की डेथ होती है, किसी की मृत्यु होती है, तो वह विचार भी आप पर उतना ही ज्यादा प्रभावशाली होता है। और आप अपने उन लोगों के बारे में जिनसे आप बहुत ज्यादा प्यार करते हैं, आपके माता-पिता, आप उनके बारे में सोचने लगते हैं कि एक दिन इनकी भी ऐसे डेथ हो जाएगी, एक दिन इन्हें भी ऐसे ही श्राउड जिसे कफन कहते हैं उससे ढका जाएगा, एक दिन ऐसे ही उन्हें भी ले जाया जाएगा। लेकिन ये जो विचार हैं ये आनंद देने वाले नहीं हैं, वास्तविकता में ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा। लेकिन आप अगर ऐसा विचार करते भी हैं तो भी आपके आंखों से आंसू आना शुरू हो जाएंगे। ठीक है, आपके माता-पिता बिल्कुल सही सलामत हैं, परमपिता उन्हें बहुत, अ, दीर्घायु दे, लंबी उम्र दे। लेकिन एक ऐसी बेटी जो अपनी माँ को इतनी वृद्ध अवस्था में देख रही है, हमें उसके इमोशंस को भी समझना है कि उसके क्या इमोशंस हैं, वो किस इमोशन के साथ इस पोइट्री को लिख रही है। तो हम जब तक नहीं समझ पाएंगे जब तक हम खुद को उसकी जगह नहीं रखेंगे। तो इसलिए मैं इस तरीके से समझा रहा हूँ, मेरी बात को कोई अन्यथा मत लेना कि सर आप हमारे माता-पिता के लिए ऐसा क्यों कह रहे हैं, मेरा ऐसा कोई विचार नहीं है। मैं फिर से परमपिता से प्रार्थना करता हूँ कि सबकी दीर्घायु हो। लेकिन पोएटेस जो यहाँ सोच रही है उसका सोचना भी गलत नहीं है, क्योंकि उसकी मॉम की एज जो है काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है उसके अनुसार। तो उसने जल्द ही ये जो डेथ या ये जो कॉर्प्स वाला जो विचार था इसे अपने दिमाग से हटाने का प्रयास किया। And looked out at young trees sprinting, और उसने बाहर की तरफ, लुक्ड आउट का मतलब जो कार थी उस कार से बाहर की तरफ उसने देखना शुरू कर दिया। शीशे लगे हुए होते हैं जनरली, हम भी बाहर की तरफ देखते रहते हैं, यात्रा करते हैं, तो बाहर की तरफ देखना शुरू किया। यंग ट्री स्प्रिंटिंग, जवान पेड़। अब जवान पेड़ जवान या बूढ़े तो होते नहीं, लेकिन जो पेड़ हैं जो कि सिंबल ऑफ यूथ हैं, सिंबल ऑफ एनर्जी हैं, तो यूथ जो है यंग ट्रीज स्प्रिंटिंग यानी कि जो जवान पेड़ हैं वो तेजी से दौड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं पीछे की ओर। यानी कि कार एक जगह खड़ी है और <laughs> पेड़ जो है वो पीछे की ओर दौड़ रहे हैं। ऐसा होता है आपके साथ भी? जबकि वास्तविकता में वो तो अपनी जगह पे ही खड़े हैं, दौड़ तो गाड़ी रही है, कार जो है वो तेजी से चल रही है, उसकी वजह से जो पेड़ हैं वो पीछे की ओर जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। पहली चीज बहुत इंपॉर्टेंट है इस पोएट्री के अंदर। सेकंड चीज और देखिए इसके अंदर, the merry children spilling out of their homes, और खुश बच्चे जो हैं वो तेजी से अपने घरों से बाहर निकल रहे हैं। स्पिलिंग का मतलब होता है बाहर निकलना, और आउट ऑफ their homes यानी अपने घरों से, तो अपने घरों से बाहर निकल रहे हैं वो भी खुशी से, मैरी, मैरी यानी प्रसन्न बच्चे, तो डेफिनेटली स्कूल तो जा नहीं रहे होंगे। हम मान लेते हैं कि दोपहर या शाम का टाइम है जहां बच्चे स्कूल जाकर आ चुके हैं और अपने प्लेग्राउंड जाने के लिए, ऐसा कोई डिस्क्रिप्शन नहीं है, मैं बस केवल कल्पना कर रहा हूं कि बच्चे तेजी से घर से बाहर खुश होकर कब भागते हैं, जब उन्हें खेलने जाना होता है, जनरली यही होता है। तो हम ये मानते हैं कि बच्चे बहुत खुश हैं और तेजी से अपने घर के बाहर निकल के जा रहे हैं। दो चीजें यहाँ पे हमने देखी, तेजी से पीछे की ओर भागते हुए पेड़ और खुशी से अपने घरों की बाहर निकलते हुए भागते हुए बच्चे।
पहला थॉट डेथ, पेल फेस। दूसरा थॉट, उस थॉट को हटाने के लिए, तो आग से तो आग बुझती नहीं है भाई, समझ रहे हो मेरी बात, आग से आग नहीं बुझती है, पानी से आग बुझती है, राइट। तो यहां पर क्या हो रहा है कि जो नेगेटिव थॉट्स उसके दिमाग में आ रहे थे, जो ग्लूमी थॉट्स उसके दिमाग में आ रहे थे, जो सैडनेस बढ़ने वा-, बढ़ाने वाले या भरने वाले थॉट्स जो उसके दिमाग में आ रहे थे, वो उन्हें हटाने के लिए उससे बिल्कुल ऑपोजिट थॉट्स जो है अपने दिमाग में स्टोर कर रही है। दिख तो उसे दसों चीजें रही है, पचासों चीजें रही है, लेकिन वो किन दो चीजों को चुनती है पोएट्री में लिखने के लिए? Young trees sprinting, young trees old mother. बच्चे छोटे होते हैं, यंग होते हैं, मॉम ओल्ड हैं, तो ओल्ड से कॉन्ट्रास्ट किसका होगा? यंग का। तो पहला तो ये हो गया। दूसरा दुखद, और यहां पर ये क्या है? फुल ऑफ एनर्जी, तेजी से भाग रहे हैं पीछे की ओर पेड़ सारे, अपन वैसे मान लेते हैं जैसा वो कह रही है, तो तेजी से पीछे की ओर भाग रहे हैं और उसकी मॉम कैसी दिखाई दे रही है? डोज, ऊँगती हुई सी। और यहां पे क्या है? खुश बच्चे, और वहां पर उसके खुद के मन के भाव कैसे हैं? दुखद, लाश को और इस तरीके को सोच करके। ठीक है गाइस, तो यहां पर आप ये देखिए कि पोएट्री के अंदर केवल वर्ड मीनिंग वाली बात नहीं, केवल उसका मीनिंग समझने वाली बात नहीं, कितना डीप जाकर के एक पोएट लिखता है, अगर उस डेप्थ से ही हम उस बात को समझें तो कहीं ना कहीं हमें इसका बहुत ज़्यादा फायदा होता है, खास करके एग्जाम में भी इसका बहुत फायदा होता है, क्योंकि जहां बात आएगी वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस की कि इस पोएट्री को पढ़कर आपने क्या समझा या आपने क्या महसूस किया, आप उसकी जगह होते तो आप अपना ध्यान हटाने के लिए क्या करते। अब ये सारे आंसर तभी हम सही तरीके से लिख पाएंगे जब हमें हर चीज का सही तरीके से जानकारी हो। ठीक है, मैं ऐसा तो नहीं कह सकता कि भाई जो मैं पढ़ा रहा हूँ या जिस नज़रिए से मैं पोएट्री को देख रहा हूँ वही फुल एंड फाइनल है। हो सकता है कि कुछ ऐसी माइनर डिटेल्स हो या कुछ ऐसे डिफरेंट थॉट्स हो जो आप लोग सोच पा रहे हो और मैं नहीं सोच पा रहा। ठीक है, तो ये भी पॉसिबिलिटी है, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूं कि जितने भी इसके पहलू हैं जो मैं देख पा रहा हूं, मैं कोशिश कर रहा हूं कि आप लोगों को भी वहां तक लेकर के आऊं। ठीक है, इस आगे बढ़ते हैं। But after the airport security check standing a few yards, लेकिन जब वो वहां पहुंच गई सिक्योरिटी चेक पे और अपनी मां से कुछ ही गज की दूरी पर खड़ी थी। कुछ ही गज की दूरी का पर मतलब क्या है, सिक्योरिटी चेक हो गया, उसने अपना लगेज वगैरह बैग वगैरह चेक करा लिया, वो एयरपोर्ट के अंदर चली गई, लेकिन उसकी मॉम तो नहीं जा रही थी उसके साथ, तो उसकी मॉम थोड़ी सी बाहर ही खड़ी और कुछ गज की अब उनके बीच में दूरी है, कुछ गज का उनके बीच में डिफरेंस है। I looked at her, मैंने उसकी तरफ फिर से देखा। I looked again at her, मैंने फिर से उनकी तरफ देखा। वॉन, वॉन का मतलब क्या है, बिल्कुल पीला या रंगहीन सा। पेल, पेल का मतलब भी यही है, पीलापन लिए हुए या धुंधला सा या रंगहीन। As a late winter's moon, जैसे कि कोई लेट विंटर का मून हो। लेट विंटर का मून का सीधा सीधा मतलब इंडियन कॉन्टेक्स्ट में समझ लो, दिसंबर के आखिरी सप्ताह में दिखाई देने वाला चाँद, क्योंकि सबसे तेज सर्दी उसी समय पड़ती है और उसमें उसको आप लेट विंटर मान लो, और उस समय में अगर आपको पूरा चाँद भी दिखाई दे रहा है तो दिखाई देगा क्या आपको चाँद? सर्दियों में चाँद पूरा दिखाई देता है या धुंध होती है पूरी, जिस वजह से बिल्कुल फीका, बिल्कुल हल्का सा एक सफेद रंग का बिल्कुल ना के बराबर दिखने वाला एक धब्बा सा दिखाई देता है। तो यहाँ पर वो किससे कंपेयर कर रही है कि लेट विंटर का जैसे मून हो, जैसे कि सर्दियों में या देर सर्दियों में आने वाला चंद्रमा हो, बिल्कुल वैसा फीका सा उनका चेहरा दिखाई दे रहा है। And felt that old familiar ache, और मैंने उसी पुराने परिचित दर्द को महसूस किया। अब पुराना परिचित दर्द कौन सा है? क्या पहले किसी को खोया है या किसी को खोने का विचार किया है? आगे आंसर मिलता है माय चाइल्डहुड फियर, मेरे बचपन का डर। अब मेरे बचपन का डर क्या? अभी थोड़ी देर पहले मैंने एग्जांपल दिया था ना कि टीनेजर जो हैं वो बैठ के कुछ भी कल्पना करते हैं। तो जब से बचपन में पोएट ने या पोएटेस ने ये बात महसूस की है कि एक दिन मेरी माँ मुझे छोड़ करके चली जाएँगी या उनकी डेथ हो जाएगी, तो ये जो मेरे बचपन का डर है, ये जो मेरे बचपन का ऐसा डर जो मुझे पीड़ा पहुंचाता था बहुत ज्यादा, ये वापस ताजा हो गया। यानी कि मैंने वापस से उसे फेल्ट, फेल्ट यानी उसे महसूस किया, उसी पुराने परिचित दर्द को, मेरे बचपन का डर। क्या डर? कि मेरी माँ एक दिन मुझे छोड़कर चली जाएगी। But all I said was see you soon amma, and I did was smile and smile and smile. लेकिन मैं बस इतना ही कह पाई, सी you soon अम्मा। अब सी you soon अम्मा में बहुत सारे लोग इसे कहते हैं कि ठीक है, जनरल सी बात है, आप एयरपोर्ट पे खड़े हैं और आप जा रहे हैं, आपकी मॉम बाहर खड़ी है, तो आप बोलेंगे ना ठीक है फिर मिलेंगे, मैं आके मिलती हूँ, अगले हफ्ते मिलती हूँ, अगले महीने मिलती हूँ, जो भी। तो आप उन्हें क्या कहेंगे? सी you soon, जल्द मिलेंगे आपसे। अम्मा, अम्मा यानी मॉम, मदर, माँ, माताराम, मम्मी, जो भी आप बोलना चाहो। All I did was smile and smile and smile, और मैं बस इतना कहने के बाद केवल इतना ही कर पाई, मैं बस स्माइल करती रही, स्माइल करती रही, स्माइल करती रही। आप ये कह सकते हैं कि इस Poetry के, अ, दो सबसे लास्ट वाला जो सीन है, सबसे लास्ट वाली जो लाइन है, कहीं ना कहीं, अ, मेरी बहुत, अ, एक फेवरेट लाइन आप कह सकते हो, या मैं उस लाइन से ज़्यादा कनेक्ट कर पाता हूँ। जब ये यहाँ पे कह रही है ना कि सी you soon अम्मा, तो ये कहीं ना कहीं खुद को विश्वास दिलाने की कोशिश कर रही है कि जब मैं वापस आऊंगी ना तब तक मेरी मॉम को कुछ नहीं होगा।
वो जीवित रहेंगी। और जैसे आज मेरे सामने खड़ी हैं और मैं फिर से जब इनसे मिलने आऊँगी, मैं फिर से इनसे मिल पाऊँगी। तो वो कह अपनी मॉम को रही है, लेकिन कहीं ना कहीं वो खुद को भी एक अश्योरेंस दे रही है यहाँ पर कि मैं आपसे फिर से मिलूँगी। All I did was smile and smile and smile. इस पूरी पोएट्री के अंदर एक कारण, एक जगह बता दो कि जिस वजह से या जिसे देख करके आपके चेहरे पर स्माइल आ जाए। अगर आप पोएट हो और इस तरह का विचार कर रहे हो आप अपने घर से निकलते हुए और एयरपोर्ट तक आने में, इस तरह के विचारों से आपका दिमाग पूरा का पूरा भरा हुआ है, तो वहाँ खड़े होकर स्माइल करने की एक जायज वजह बता दो, एक सही कारण बता दो कि भाई वहाँ खड़े होकर इंसान स्माइल क्यों करेगा। तो वहाँ पर वो अपने दर्द को, अपनी पीड़ा को, अपने डर को छुपाने के लिए स्माइल कर रही थी कि भाई मेरे अंदर क्या चल रहा है या मेरे अंदर का तूफान कितना बड़ा है, ये मेरी आँखों से या मेरे चेहरे से मेरी माँ को पता नहीं चलना चाहिए। इसलिए वो बस केवल उन्हें देख करके मुस्कुराती रही, मुस्कुराती रही और मुस्कुराती रही, ताकि अपने अंदर के दर्द को वो अपने तक ही सीमित रख सके, उसकी मॉम को या उसकी माँ को इस चीज़ के बारे में जानकारी ना हो। ठीक है गाइस, तो ये हमारी पोएट्री है। I hope आप लोगों को अच्छे से समझ में आई होगी। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या हुआ कि ड्राइविंग कर रहे हैं, पेरेंट्स के होम से कोची जा रहे हैं। लास्ट फ्राइडे मॉर्निंग मैंने अपनी माँ को देखा, मेरे बराबर में बैठी हुई थी, आधी नींदों में आधी जगी हुई, उनका आधा खुला हुआ मुंह था, उनका चेहरा जो है बिल्कुल ही पीला सा फीका सा पड़ा हुआ था, जैसे कि कोई लाश हो। और मैंने महसूस किया पेन के साथ, दर्द के साथ, कि वो उतनी ही वृद्ध है जितनी वृद्ध दिखाई दे रही है। लेकिन जल्द ही मैंने अपने उस विचार को अपने दिमाग से बाहर निकाल दिया और खिड़की के बाहर देखने लगी, जहां पर ऊर्जावान जो वृक्ष थे या फिर यंग ट्रीज जो थे वो तेजी से पीछे की ओर दौड़ते हुए जा रहे थे। खुश बच्चे, मैरी चिल्ड्रन का मतलब खुश बच्चे जो हैं वो अपने घरों से बाहर की तरफ भागते हुए नजर आ रहे थे। लेकिन जब मैं एयरपोर्ट के सिक्योरिटी चेक पर पहुंची और अपनी माँ से कुछ गज की दूरी पर खड़ी थी, I looked at at her, मैंने फिर से उनकी तरफ देखा, when and पेल, उनका चेहरा बिल्कुल रंगहीन पीला पड़ा हुआ था, फिर से पीला पड़ा हुआ था, दोनों का मतलब एक ही होता है, जैसे कि कोई लेट विंटर का मून हो, यानी कि धुंध की वजह से सर्दियों में जब हमें चांद स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देता तो धुंधला सा दिखाई देता है, तो जैसे कोई धुंधला चांद हो जिसके अंदर बहुत सारी कलर हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन एज रूपी जो धुंध है उसके साथ वो सारी चीज़ें अब समाप्त हो चुकी हैं। And felt that old familiar ache, और मैंने अपना पुराना और परिचित दर्द को महसूस किया, मेरे बचपन का डर, मेरा childhood fear, but all I said was see you soon अम्मा, लेकिन मैं बस इतना ही कह पाई, आपसे जल्द मिलूंगी अम्मा। All I did was smile and smile and smile, और उसके बाद मैं केवल मुस्कुरा पाई, मुस्कुरा पाई और मुस्कुरा पाई, मुस्कुराने के अलावा मैं और कुछ भी आगे नहीं कर पाई। तो ये एक वन शॉट आप कह सकते हो कि वन शॉट के अंदर हम पोएट्री को एक बार फिर से पूरा देख लिया कि एक्चुअली क्या हो रहा है, पोएट्री के अंदर क्या हो रहा है। अगर कोई भी चीज़ आपको लगी हो तो आप चाहो तो वीडियो को थोड़ा रिवाइंड करके एक एक पोर्शन को भी आप देख सकते हो। मैंने कोशिश की है उसमें एक एक पोर्शन को अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करने की। I hope वो आपको अच्छे से क्लियर आया होगा। तो ये मेरा फर्स्ट सरप्राइज है आप लोगों के लिए, Literary Devices. अब बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्हें एक्चुअली पता भी नहीं होता कि Literary Devices क्या होते हैं, तो मैं उनके लिए एक शब्द लेके आया हूँ Literary Device को समझाने के लिए। हिंदी में अलंकार होते हैं, हिंदी में अलंकार होते हैं। अलंकार का काम क्या है? काव्य की शोभा को बढ़ाना। काव्य यानी कि लिटरेचर, राइट? तो लिटरेचर को ब्यूटीफुल बनाने का काम कौन करते हैं? अलंकार करते हैं। इंग्लिश लिटरेचर को ब्यूटीफुल बनाने का काम कौन करते हैं? तो Literary Device करते हैं। हिंदी में मैं कहूं यहां रूपक अलंकार हुआ है और इंग्लिश में मैं कहूं यहां मेटाफर हुआ है। <laughs> हिंदी में मैं कहूं यहां मानवीकरण अलंकार हुआ है और इंग्लिश में मैं कहूं पर्सनिफिकेशन हुआ है। ठीक है, इतना ही अंतर है, इससे ज्यादा कोई अंतर नहीं है। केवल भाषा का अंतर है, भाव का या प्रयोग का अंतर नहीं है। किस तरीके से जो अलंकार का मतलब है या जो अलंकार स्पष्ट करता है वही चीज इंग्लिश में लिटरेरी टर्म्स दिखाती हैं, सॉरी Literary Devices शो करती हैं, राइट? तो वही चीज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं, हर पोएट्री के लेके आऊंगा। हर पोएट्री में आने वाला Literary Device मैं आपको यहां खुद पढ़ाऊंगा। रीजन, क्वेश्चन कुछ भी आए, अगर उस क्वेश्चन से कोई भी Literary Device कनेक्ट हो रहा है, उस आंसर में हम 100 आउट ऑफ 100% उस Literary Device के बारे में लिखकर आएंगे ही आएंगे, चाहे वो क्वेश्चन Literary Device पे हो या नहीं। अगर मुझसे अगर ये कहा गया सी you soon अम्मा, I said all, smiled and smiled and smiled, इसको एक्सप्लेन करो, तो एक्सप्लेन करने का मतलब ये नहीं है कि मैं केवल एक्सप्लेन करके आऊंगा, मैं दो चीजें उसमें लगातार अटैच करते हुए चलूंगा। पहली चीज, नेम ऑफ the poetess, जो मेरी कवयित्री है उसका नाम मैं जरूर उसमें लिखूंगा। मैं कहीं पर भी ये नहीं कहूंगा पोएटेस सेड, पोएटेस सेड, नहीं। मेरी स्टार्टिंग जो होगी वो होगी कमला दास वर्ड से। In this poetry Kamala Das, the poetess of the poetry और the poem explains, और उसके बाद मेरा आंसर शुरू हो जाएगा। और जहां लास्ट में मैं आंसर खत्म करूंगा वहां पर मैं कहूंगा repetition is the literary device which is used in this sentence. Repetition का मतलब होता है दोहराव।
किसी शब्द को बार-बार दोहराने का जो काम है वो इस वाक्य में किया गया है, which makes the sentence और the poetry more beautiful, जिसकी वजह से ये कविता जो है वो सामान्य से अधिक सुंदर होकर के हमें दिखाई देती है, रुचिकर होकर के हमें दिखाई देती है और कहीं ना कहीं हमें सोचने के लिए मजबूर करती है। पहली चीज, पोइटस का नाम। पोएट्री से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो, जहाँ तक पॉसिबल हो सके कोशिश करो कहीं ना कहीं किसी ना किसी के तरीके से टांग दो पोइटस का नाम वहाँ पे, ठीक है, ताकि एग्जामिनर को ये पता चल जाए कि भाई आपने पोइटस का नाम लिखा है। उससे ज़्यादा करना चाहो तो नाम लिख दो और उसके बाद में नीचे दो लाइन खींच के उसे हाईलाइट कर दो। Literary डिवाइस का नाम लिख दिया, कहाँ वो Literary डिवाइस यूज हुआ है दोनों चीज़ों को लिख दिया। Literary डिवाइस का जो नाम लिखा उसको अंडरलाइन कर दो, जहाँ ये यूज हुआ है उसे अंडरलाइन कर दो। भाई बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं वो ये भी तो चैलेंज करते हैं एक टीचर को कि मैं तो गंदी से गंदी राइटिंग में लिखूँगा, आप में हिम्मत है तो चेक करके दिखाओ। तो टीचर भी कई बार ऐसा सोच लेता है, बोले लिख, मैं पढ़ूँगा ही नहीं तेरा आंसर, पूरा ध्यान से पढ़ूँगा ही नहीं, थोड़ा सा अंदाजा लगा के मार्क्स दे दूँगा, उसके बाद तेरा नुकसान हो तू जाने। तो जहाँ ऐसी चैलेंजिंग सिचुएशन हो कि आपकी गरज है कि आपको अपना आंसर पढ़वाना है, तो जो जो आप स्पेशल चीज़ें, जो जो स्पेशल एलिमेंट्स आप लोग लिखते हैं उसे अंडरलाइन करते हुए चलिए, उसे हाईलाइट करते हुए चलिए, ताकि वो आई कैचिंग हो जाए, अपने आप उन चीज़ों पर ध्यान जाए, बोले अच्छा ओके ठीक है, ये सब भी पता है, इतना पढ़ के आए हो, वेरी नाइस वेरी गुड। वो भाव हमें एक टीचर के अंदर पैदा करना पड़ेगा, या जो हमारी कॉपी चेक करेगा उसमें हमें ये भाव पैदा करना पड़ेगा, ठीक है। तो Literary डिवाइस इसलिए इंपॉर्टेंट है। तो लेट्स स्टार्ट. क्या होता है, the imaginary used in a poem is suggestive of both death and youth. ये जो काल्पनिकता जो है, जो कि इस कविता में इस्तेमाल की गई है, उसमें मृत्यु और यूथ यानी जवानी या ऊर्जा दोनों को दिखाया गया है। The image of young trees and merry children are a contrast to the mother, यानी कि यंग ट्रीज जो है और मैरी चिल्ड्रन यानी कि युवा पेड़ और खुश बच्चे जो हैं वो पूरी तरीके से कॉन्ट्रास्ट हैं, विरोधाभास को दर्शाती हैं उसकी मदर की तुलना में। यानी उसकी माँ को देखो तो pale, late winter's moon, like a corpse, है ना। और यहाँ पर जिस भाव से निकलने की उसने कोशिश की वहाँ क्या देख रही है, मैरी चिल्ड्रन, खुश बच्चे और यंग ट्रीज। तो यहाँ पर क्या है, हमारा जो यूज हुआ है वो कॉन्ट्रास्ट यूज हुआ है कि हमने यहाँ पर पोइट्री के अंदर विरोधाभास को इस्तेमाल किया है। सेकंड यहाँ पे हमारा आता है सिमिली। अब देखो सिमिली के लिए मैं आपको सीधे तौर पर बता देता हूं कि अगर किसी भी कविता में किसी भी जगह पर ये दो तीन शब्द देखो ना, like, as, as like as, ठीक है, लाइक, एज या एज लाइक एज, तीनों में से कुछ भी देखो, आँख बंद करके आप वहाँ सिमिली कर सकते हो। जहाँ पर भी कविता में ऐसा शब्द आ जाए जैसा, किसके जैसा? चाँद के जैसा, शेर के जैसा, हिरण के जैसा, मछली के जैसा, तो जहाँ पर भी जैसा शब्द बोलते हुए तुलना कर दे दो चीजों की, सिमिली करके आ जाऊँगा। ठीक है, तो सिमिली में यहाँ क्या हुआ? Face ashen like a corpse. तो यहाँ पर हमें क्या वर्ड दिख रहा है? देखो यहाँ पे लाइक दिखाई दे रहा है। यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है? As a late winters moon में हमारा हाईलाइटेड वर्ड क्या है? एज है। तो लाइक आ जाए चाहे एज आ जाए, हम क्या कहेंगे? यहाँ पर सिमिली का प्रयोग किया गया है, सिमिली का इस्तेमाल किया गया है। नेक्स्ट आता है हमारा पर्सोनिफिकेशन। पर्सोनिफिकेशन को हिंदी में कहा जाता है मानवीकरण। मानवीकरण यानी किसी मानव का अमानव होना या किसी अमानव का मानव होना, किसी निर्जीव वस्तु में सजीवता की कल्पना करना। ठीक है, जैसे कि ये बोर्ड है, ये बोर्ड बेचारा कितने महीनों से यहाँ टंगा हुआ है, मुझे लगता है इसकी कमर में दर्द हो गया होगा। तो बोर्ड है, इसकी कोई कमर नहीं है, इसे कुछ महसूस नहीं होता, ये इसको दर्द नहीं हो सकता, बात समझ रहे हो? लेकिन मैं तो कवि हूँ, तो मैं कल्पना कैसे करूँगा? मुझे तो कल्पना ऐसे ही करनी पड़ेगी ना। वो देखो सूरज मुझसे क्या कह रहा है, सूरज कुछ नहीं कह रहा, सूरज ये कह रहा है अंदर चल जा नहीं तो जला दूँगा, <laughs> है गर्मी बहुत पड़ रही है। तो सूरज कुछ नहीं कह रहा, लेकिन कवि की कल्पना जो है वो ऐसी ही होती है। इसलिए कहते हैं जहाँ ना पहुँचे रवि वहाँ पहुँचे कवि, यानी कि ऐसे सूक्ष्म विचार जो हैं वो एक कवि के दिमाग में आते रहते हैं। तो जहाँ पर वो निर्जीव को सजीव की तरह दिखाए, जैसे कि ट्रीज स्प्रिंटिंग, बच्चे तेजी से दौड़ते हुए बाहर आ रहे हैं तो बच्चे हैं, सजीव हैं, दौड़ेंगे, घर से बाहर आएँगे, स्वाभाविक सी बात है। लेकिन पेड़ दौड़ रहे हैं, पेड़ दौड़ते हैं क्या? आपने देखे हैं पेड़ दौड़ते हुए? मैंने नहीं देखे, मेरे जीवन में पहला अनुभव है इस पोइट्री के अंदर जहाँ मैं पेड़ों को दौड़ते हुए देख रहा हूँ। तो ये पेड़ों का दौड़ना कौन सा हो गया यहाँ पे? मानवीकरण अलंकार हो गया, पर्सनिफिकेशन हो गया। नेक्स्ट आ गया रिपीटेशन, बात कर चुका हूँ। Smile and smile and smile, बस उसे देख करके मैं मुस्कुराती रही, मुस्कुराती रही और मुस्कुराती रही। यहाँ पर दोहराव हुआ है। मेटाफर, मेटाफर और सिमिली एक जैसे होते हैं, मेटाफर और सिमिली एक जैसे होते हैं, दोनों जगह एक चीज की दूसरी चीज से तुलना की जाती है। ठीक है, जैसे कि उसकी मॉम का चेहरा बिल्कुल लेट विंटर के मून की तरह। अब जैसे मैंने बोला की तरह, तो की तरह बोलने के लिए मेरे पास क्या आ गया? लाइक या एज। अब अगर मान लो कि अगर मैं ये ना कहूँ कि उसकी मॉम का फेस जो है लेट विंटर मून की तरह है, ऐसा नहीं कह रहा, उसकी मॉम का फेस लेट विंटर मून है, की तरह हटा दिया मैंने, लेकिन कल्पना सेम कर रहा हूँ। तो ऐसी कंडीशन में मेरा कौन सा Literary Device हो जाएगा? मेटाफर हो जाएगा। कैसा हो जाएगा? मेटाफर यहाँ पर मेरा यूज हो जाएगा, जहाँ मैं तुलना ना करके उसे वैसा ही बता दूँ। शेर की तरह है सिमिली, शेर है मेटाफर।
उल्लू की तरह है सिमिली, उल्लू है तो मेटाफर, <laughs> ये भी ले लो, कोई बात नहीं, ठीक है। तो दोनों में से जो एग्जाम्पल आप लेना चाहो अपने अकॉर्डिंग, अपनी रुचि के अकॉर्डिंग आप चूज कर सकते हैं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है उसमें। लेकिन I hope आपको ये वाला टॉपिक क्लियर हुआ हो, क्योंकि ये टॉपिक जो है कहीं ना कहीं मेरा बहुत ज़्यादा, आप ये कह सकते हैं, अंधा विश्वास है मेरा इस टॉपिक पे। पांच पोएट्री है, गिन करके पंद्रह सत्रह बीस Literary Device आ जाएंगे, इससे ज़्यादा क्या आ जाएंगे, इससे ज़्यादा Literary Device नहीं आएंगे। तो अब अगर पांच पोएट्रीज में बीस पच्चीस अगर याद कर भी लिए तो क्या फ़र्क पड़ेगा, इतना सारा डेटा है ही ना, उसमें वैसे भी माथा मारना है, कम से कम किसी ऐसी चीज़ में माथा मार लें जहाँ से एडिशनल कुछ फ़ायदा हो सके। अरे दूध तो सबको मिलना ही है यार, कम से कम थोड़ा सा मलाई का जुगाड़ कर ले मैं, हैं, जो ये 94, 93, 95 के आसपास जा करके अटक जाते हैं, बोले यार सर हमने तो सब कुछ अच्छा किया था, सब कुछ बहुत बढ़िया हुआ था। ये वो पॉइंट्स हैं जो लास्ट के पाँच नंबर दिलवाते हैं। 95 से 100 का सफ़र तय करने का काम ये भाई साहब लोग ही करते हैं। आई बात समझ में? इसलिए मैं इस पर इतना ज़्यादा जोर दे रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट गाइज आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूँ central idea of the poetry. Central idea guys मैं थोड़े से लेंदी रख रहा हूँ, आप लोगों को अपने, अ, स्कूल के अंदर जो भी आपका मार्क डिस्ट्रीब्यूशन है आप अपने मार्क डिस्ट्रीब्यूशन के अकॉर्डिंग रखेंगे। मैं थोड़े से लेंदी लेके चलूँगा। रीज़न, कुछ लोगों के कम मार्क्स का आता है, कुछ लोगों के ज़्यादा मार्क्स का आता है, कुछ लोगों के यहाँ पे सेंट्रल आइडिया के लिए वर्ड लिमिट दे दी जाती है, कुछ लोगों के लिए नहीं दी जाती, इसलिए मैं थोड़ा सा लेंदी रख रहा हूँ। लेकिन मेजर डेटा कौन सा है बताता हुए चलूंगा साथ में, ताकि आप उसे अलग से तैयार कर सकें कि सर हमारा इतना ही आता है, हम इतना ही लिखते हैं, ठीक है गाइस। तो हम थोड़ा सा इसको ओवरव्यू के अकॉर्डिंग देखेंगे और एक बहुत जल्दी एक आपके लिए एक स्पेशल वीडियो लेकर के आऊँगा जो पोइट्री को ही डेडिकेटेड होगा, कि पोइट्री के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें हैं, कुछ ऐसे एलिमेंट्स हैं जो हमें जिन्हें जानने की बहुत ज़रूरत होती है, लेकिन हम उसके बारे में ज़्यादा जानकारी रखते नहीं हैं। अभी मेरे को पता है मैं उस चीज़ के लिए एक शब्द भी नहीं बोलूँगा, अगर मैंने बोल दिया आप लोगों ने वैसे जीना आराम कर रखा है और जीना आराम कर दोगे सर वो वाला वीडियो कब आएगा, उसके लिए रिसर्च चल रही है, टाइम लगेगा, ठीक है। चलिए, the central idea of the poem My Mother At Sixty Six, central idea यानी कि केंद्रीय विचार जो है इस कविता का, मेरी माँ छियासठ साल की उम्र में, कंपोज्ड बाय कमला दास, कमला दास के द्वारा इसकी रचना की गई है। Is that, ऐसा कि this poem shows the fear of losing her mother, ये कविता जो है ये इस भय को या इस डर को दर्शाती है कि वो अपनी माँ को खो देगी। ऑफ the poetess, उस कवयित्री के लिए, यानी कि कवयित्री जो कमला दास है वो अपनी माँ को खोने के डर को यहाँ पर दर्शाती है। Her mother is in the Last phase of her life, उसकी माँ जो है अपने जीवन के अंतिम पड़ाव में, अंतिम चरण में है। So the poetess feels that she will pass away soon, इसलिए पोएटेस या कवित्री जो है वो ऐसा महसूस करती है कि जल्द ही ये गुजर जाएंगी या जल्दी इनकी मृत्यु हो जाएगी। Poetess gets scared of the thought, poetess जो है वो इस विचार से डर जाती है, घबरा जाती है। To come out of this negative thought, इस नेगेटिव नकारात्मक विचार से बाहर आने के लिए she looked outside of car, वो अपनी कार के बाहर की ओर देखना शुरू कर देती है। The world outside was full of life and activity, बाहर का संसार जो है वो पूरा का पूरा जीवन से, ऊर्जा से, कार्यों से और कर्म से, आप कह सकते हैं कि भरा हुआ है, यानी कि लोग काम कर रहे हैं, घूम रहे हैं, फिर रहे हैं, इधर उधर सब कुछ चल रहा है, नॉर्मल लाइफ चल रही है, कहीं ना कहीं उसे एनर्जी दिखाई देती है, एनर्जी फील होती है out of the car. Young trees seemed running fast, ऐसा लगता है कि जवान पेड़ जो है वो तेजी से भाग रहे हैं। चिल्ड्रन लुक वेरी हैप्पी, बच्चे जो हैं बहुत खुश दिखाई दे रहे हैं। एट द एयरपोर्ट, एयरपोर्ट पे पहुंच के they had to undergo a security check, उन्हें एक सिक्योरिटी चेक से गुजरना पड़ा। The poetess was standing a few yards away from her mother, poetess जो है अपनी माँ से कुछ दूरी पर खड़ी थी। She looked again at her old mother, उसने फिर से अपनी वृद्ध माँ की ओर देखा। She felt pain to look at the colourless and pale face of her mother, उसने पेन यानी कि दर्द या पीड़ा को महसूस किया जब उसने देखा एक बिल्कुल बेरंग सी और बिल्कुल फीकी पड़ी हुई, सफेद पड़ी हुई या पीले पड़े हुए उसके माँ के चेहरे की ओर देखा। बट हाइडिंग हर टीयर्स, लेकिन अपने आंसुओं को छुपाते हुए द पोएटेस सेड, पोएटेस ने केवल इतना ही कहा, सी you soon अम्मा, मैं आपसे जल्द ही मिलूंगी अम्मा, ऐसा उसने कहा। तो I hope guys आज का एक्सपीरियंस थोड़ा डिफरेंट रहा होगा, थोड़ा अलग रहा होगा। चैप्टर्स के इमोशंस और पोएट्री के इमोशंस में थोड़ा सा डिफरेंस होता है। चैप्टर में जिस तरीके की इमोशनल जर्नी हम लोगों ने काफ़ी लंबे समय से देखी है, आप लोग इतने समय से मेरे साथ जुड़े हुए हो तो आप लोगों ने देखा होगा कि कहीं ना कहीं हम लोग महसूस कर पाते हैं कि क्या पोएट या क्या राइटर जो है कहने की कोशिश कर रहा है। पोएटिस्ट जो है वो बड़ा कॉम्प्लेक्स लिखता है, वो इतना साधारण नहीं लिखता जितना कि एक चैप्टर राइटर लिखता है। एक चैप्टर राइटर क्या है, काफ़ी समय पर, काफ़ी समय या काफ़ी बार जो है वो कहीं ना कहीं वो चीज़ों को बताता है कि हो सकता है यार पिछली बार बताया नहीं हो तो इस बार एक बार थोड़ा सा और दुख दर्द दिखा दूं ताकि इस बार बच्चा या रीडर महसूस कर ले। उसको सेकंड टाइम में भी लगता है कि यार ठीक है गैप ज़्यादा हो गया, पता नहीं इसको दुख दर्द याद भी है, मेन जो कैरेक्टर है उसका है नहीं, तो तीसरी बार फिर कहीं ना तो कहीं थोड़ा सा तुक्का और मारता है। पोएटिस्ट जो है वो बहुत गहरा खेलता है भाई। पोएट या पोएटिस्ट जो है, हम एक शब्द ले लेते हैं हिंदी में, कवि जो है, तो कवि जो है वो बहुत गहरा खेलता है। वो उसका ये है कि मेरे को जो कहना था मैंने कह दिया, मैंने अपने सोच अपने विचार से कह दिया, अब कब कहां कितना कैसे क्या समझना है वो तुम समझो। पोएट लिखता है इतना, और फिर आते हैं उस पर कमेंट्री लिखने वाले, फिर आते हैं रिसर्चर्स, वो लिखते हैं पचास पेज <laughs> एक पोएट्री पे कि इसमें ये भी है, इसमें ये भी बताया गया है, ये भी दर्शाया गया है, यहाँ पे देखो ये भी है। अब एक्चुअल में किसी को नहीं पता कि कमला दास ने किस प्रोस्पेक्टिव से लिखा होगा। कुछ चीज़ें जो बहुत ही एविडेंट है, साफ तौर पे दिखाई दे रही है, वो तो आपको और मुझे सबको दिखाई दे रही है। कुछ चीज़ें ऐसी हिडन है जो एक्सपीरियंस के साथ ही उन्हें देखा जा सकता है, समझा जा सकता है या महसूस किया जा सकता है। उसके बिना कई बार वो चीज़ें दिखाई नहीं देती, नज़र में होते हुए भी चली जाती हैं। अब मेरी जो एज है उससे मैं कोशिश करता हूँ जितना ऑब्जर्व कर सकूँ ऑब्जर्व करूँ। मेरी जगह अगर कोई फिफ्टी या सिक्सटी ईयर ओल्ड अगर कोई इंग्लिश फैकल्टी हैं जो इस पोइट्री को पढ़ेंगे तो डेफिनेटली वो मुझसे ज़्यादा उसके बारे में महसूस कर पाएंगे, सोच पाएंगे, समझ पाएंगे या कॉम्प्लेक्सिटी को समझ पाएंगे कि किस हिसाब से पोइट्री जो है किस बात को कह रही है। तो मेरा आप लोगों से क्वेश्चन वापस यही है जिस जगह से हमने अपना चैप्टर शुरू किया था। मुझे आप लोगों से कमेंट बॉक्स में इसका आंसर चाहिए, that's it, इसके अलावा कुछ नहीं। Have you ever thought what our elderly parents expect from us? क्या आपने कभी ये सोचा है, कभी ये विचार किया है कि हमारे वृद्ध या हमारे बुजुर्ग जो लोग हैं घर के, जो हमारे पेरेंट्स हैं, वो हमसे क्या उम्मीद करते हैं? लेकिन अभी वाली एज वाले पेरेंट्स नहीं, अभी वाले से जाके पूछोगे ना तो दो गाली और देंगे और फिर कहेंगे पढ़ने बैठ जा, फालतू की बातें मत किया कर, हाँ सुबह जल्दी उठाकर नहा धो लिया कर, भगवान की पूजा किया कर, स्कूल जाया कर, होमवर्क करा कर, फिर पढ़ाई किया कर, तो वो तो वो अलग आंसर मिलेगा। घर में कोई एल्डरली इंसान हो, दादी हो, नानी हो, या अड़ोस पड़ोस में इस एज ग्रुप की सिक्सटी, सिक्सटी फाइव, सेवेंटी की एज की कोई लेडी हो, उनसे बात करना कि आप अपने बेटे पोतों से क्या चाहते हैं, आपकी क्या एक्सपेक्टेशन है उनसे। और अगर आप सच में जाके किसी से बात करते हो ना तो मुझे सच बताना कि सर हमने इनसे पूछा, इनसे बात की, इनका ऑब्जर्वेशन लिया, उसके बाद में हम ये चीज़ लिख रहे हैं, ठीक है। अगर आप अपनी कल्पना से लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, मना ही नहीं है, लेकिन अगर आप किसी से पूछ के लिखेंगे ना तो आपको एग्जैक्टली पता पड़ेगा, क्योंकि उनके बोलने के तरीके में आपको उनका एक्साइटमेंट भी फील होगा, उनका पेन भी फील होगा, वो कहाँ से सोचते हैं, क्या सोचते हैं, आपको बहुत सारी चीज़ों का आइडिया होगा। इसलिए कोशिश करना कि ऐसे किसी एल्डरली व्यक्ति से बात करके और फिर अपना एक्सपीरियंस Share करो। Thank you very much. I will see you soon in the next lecture. Till that, take care of yourself. Bye bye.